नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि बिटगृम M टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है। बिटग्लिम M टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और बिटग्लिम M टैबलेट की वज़ज से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। और यह भी discuss करेंगे कि Bitiglim M Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. Bitiglim M एक brand name है. Bitiglim M Tablet के अंदर दो दवाओं का combination होता है. Bitiglim M Tablet के अंदर salt composition glymepiride और metformin होता है. जब किसी व्यक्ती का blood sugar level किसी एक दवा से नियंतरन में न हो रहा हो, तब डॉक्तर दो दवाओं के combination वाली Bitiglim M Tablet को लेने की सला दे सकता है. Bitiglim M Tablet का उप्योगर type 2 diabetes में blood sugar के लेविल को नियंतरन में करने के लिए किया जाता है. Bitiglim M Tablet शरीर में blood sugar के लेविल को कम करती है. शरीर में शरीर के लेविल को नियंतरन में रखना बहुत ही ज़रूरी होता है. क्योंकि लंबे समय तक शुगर लेविल ज्यादा रहने की वज़ह से kidney damage हो सकती है. आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है. और शरीर की नसे damage हो सकती है. इसलिए शरीर में शुगर के लेविल को नियंतरन में रखना बहुत ही ज़रूरी होता है. खाना खाने के दो घंटे बाद एक नोर्मल व्यक्ती का blood sugar level 140 से कम होता है. खाना खाने के दो घंटे बाद यदि किसी व्यक्ती का blood sugar level 140 से लेकर 200 के बीच में हैं, तो व हुआ व्यक्ती परि-diabetic stage पर है. परि-diabetic stage पर sugar level को बिना दवाओं की मदद से नियंतरन में किया जा सकता है. यदि किसी व्यक्ती का blood sugar level 200 से ज्यादा है, तो हम चह सकते हैं कि उस व्यक्ती को diabetes की समस्या है. दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में बितगलिम एम टैबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में बितगलिम एम टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे दस्थ होना, उल्ती आना या उल्ती आने का मन होना, वजन का बढ़ना, भूख कम लगना, मुँख के स्वाद में बदलाव होना, कमर में दर्ध होना, पेट में दर्ध होना और सिर्दर्ध होना आदी साइड एफेक्स बितग्लिम M टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं. इसके अलावा बिटगलिम M tablet की वज़े से शरीर का blood sugar level बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है अब हम discuss करेंगे कि बिटगलिम M tablet को कैसे लेना recommended होता है बिटगलिम M tablet को सुबा breakfast के समया खाना खाते समया बीच में लेना recommended होता है या Bitiglim M tablet को खाना शुरू करने से तुरंत पहले लेना recommended होता है। आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर शुरुआत में Bitiglim M1 tablet को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सला देते हैं। लेकिन शरीर में ब्लड शुगर की गंभीरता ज्यादा होने पर डॉक्टर डोज को बढ़ा कर Bitiglim M2 tablet को भी दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सला दे सकते हैं। Bitiglim M tablet को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना चाहिए। Bitiglim M tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और शरीर में ब्लड शुगर के लेविल की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए आपको Bitiglim M tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की Bitiglim M tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको Bitiglim M tablet के साथ साथ regular exercise करनी चाहिए। चिंता वतनाव से बचना चाहिए, परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए। और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो वजन को कम करना चाहिए। टाइप 1 डाइबिटीज होने पर, कोई सर्जरी होने पर, डाइबिटिक कोमा होने पर और डाइबिटिक कीटोसिस होने पर बिटिगलिम M tablet को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। ग्लड शुगर बहुत ज्यादा कम होने से बचने के लिए आपको बिटिगलिम M tablet को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका बिटिगलिम M tablet से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।